जैसा कि आप सभी जानते हैं साथियों, नॉर्थ दुनिया के अंदर अगर ज्ञात तेल के भंडारों की बात की जाए तो दुनिया में सबसे ज्यादा ज्ञात तेल के भंडार कहाँ हैं? तो आंसर के रूप में निकल के आता है कि सर गल्फ कंट्रीज में हो सकते हैं। अच्छा, ये गल्फ कंट्रीज में जो आपकी जानकारी है इसको और अगर हम अपडेट करें तो दुनिया का एक देश ऐसा है जो साउथ अमेरिका के उत्तरी हिस्से पर स्थित है, नाम है उसका वेनेजुएला। वेनेजुएला के पास में दुनिया के सबसे ज्यादा तेल के भंडार माने जाते हैं। बस परेशानी ये है कि वहां के इंटरनल डिस्टरबेंस के चलते, वहां पर कुछ साम्यवादी विचारधाराओं के चलते, क्योंकि असल मायने में अमेरिका जिस चीज को पसंद नहीं करता उसे वो ग्रो भी नहीं करने देता, इस कारण से उसका तेल कभी एक्सप्लोर नहीं हो पाया। अदरवाइज दुनिया में कभी तेल का संकट उत्पन्न ही ना हुआ होता। तेल को एक इतनी महंगी कमोडिटी बनाने के पीछे बहुत बड़ा जो जिम्मेदारी का कारण है वो ये कि जिनके पास तेल है, जैसे ईरान है, इसके ईरान के तेल को नहीं बेचने देता अमेरिका, ऐसे वेनेजुएला के तेल को नहीं बेचने देता। अगर ये तेल भी इजीली मार्केट में अवेलेबल हो तो अमेरिका से कोई दुनिया का देश तेल खरीदे ही ना। तो तेल को महंगा करने में भी अमेरिका की एक रणनीति रहती है। खैर, फिलहाल के लिए जो खबर है वो क्या है कि वेनेजुएला, जो कि दक्षिण अमेरिका में स्थित एक कंट्री है, इसके पड़ोस में रिलेटेड एक छोटी सी कंट्री और है, उसका नाम है गुएना। आप कहेंगे अभी थोड़ी देर पहले तो आपने फ्रेंच गुएना बताया था। फ्रेंच गुएना अलग है, गुएना अलग है। फ्रेंच गुएना और गुएना के बीच में एक छोटा सा देश और है जिसका नाम है सूरीनाम, और वहां पर एक इंडियन ओरिजिन का व्यक्ति राष्ट्राध्यक्ष है। ठीक है, नाम अगर जानते हो तो बता दीजिएगा, प्रवासी भारतीय सम्मेलन में हमने उन्हें बुलाया भी था। ठीक है, चलिए तो अब इधर देखिए, तो वर्ल्ड कोर्ट ने हाल ही में कहा, यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो यू एन की कोर्ट है, उसने कहा कि वो गुएना और वेनेजुएला के बीच में जो चल रहा विवाद है उसकी सुनवाई को तैयार है। आइए इस खबर को देखते हैं। वर्ल्ड कोर्ट ने कहा it can rule on Guyana Venezuela border dispute. इसने ये कहा कि ये गुएना और वेनेजुएला के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है उन पर अपना फैसला सुनाने के लिए तैयार है। वर्ल्ड कोर्ट से it can rule on Guyana Venezuela border dispute, इसने इसके बारे में कहा। आई सी जे ने वेनेजुएला के द्वारा जो कहा गया पॉइंट था उसे भी रिजेक्ट करते हुए कहा। हैरी पटेल धन्यवाद भैया, सुपर thanks में आपने एक डॉलर भेज दिया है, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ जी, अब यहां पर जो आप देख रहे हैं I C J rejects Venezuela stance on Guyana border dispute, ये कहानी क्या है इसको समझने के लिए थोड़ा सा मैप समझ लीजिए। आप में से जो पुराने साथी हैं हमारे, जिन्होंने नॉर्थ अमेरिका के साथ कंट्री हमसे याद किए हैं अभी अपनी मैपिंग की क्लास में Apni Pathshala पर, उन्हें ये बाकी देश तो याद होंगे, उन्हें नॉर्थ साउथ अमेरिका हम एक दो दिन में ये भी कराने वाले हैं, ठीक है ना। इन पे देखो, यहां पर पनामा से कनेक्टेड देश है कोलंबिया, उससे कनेक्टेड देश है वेनेजुएला, उससे कनेक्टेड देश है गुएना। साथियों, गुएना और वेनेजुएला के बीच में यहां एक बॉर्डर है, उस बॉर्डर को लेकर इन दोनों देशों में कलेश है। क्यों कलेश है, अब मैं उसका कारण बताता हूं। कारण यह है, इसके आगे यानी कि ये जो गुएना है ना, इसके आगे समुद्र में इस जगह जो कि एक तरह से समझिए कि कोस्ट से थोड़ा दूर आइलैंड जैसी जगह, जैसे है ना भाई अपनी अभी अपन जब बात करें तो बांग्लादेश के अंदर जहां हमारी आ, मतलब गंगा नदी समुद्र में जाकर गिरती है, जमुना और गंगा मिलकर के जब जाकर के गिरती हैं मेघना बनकर के समुद्र में, उस समय मट्टी की वजह से जो आइलैंड बने हुए हैं आगे चल करके, ऐसा ही एक आइलैंड यहां पर गुयाना के सामने बना हुआ है। यहां पर अमेरिका की एक कंपनी, उसका नाम है एक्सॉन मोबिल। क्या नाम है? एक्सॉन मोबिल। वो यहां पर तेल निकालने के लिए आई हुई है। तेल निकालने के लिए आई हुई है, इसका मतलब क्या है? अब गुयाना के सामने क्षेत्र है तो टेक्निकली वो गुयाना का हुआ। तो गुयाना, अच्छा वेनेजुएला को अमेरिका पसंद नहीं करता। क्यों? क्योंकि वेनेजुएला थोड़ा रशिया समर्थक है, यहां की सरकारें अमेरिका के विरोधी रही हैं हमेशा। तो गुयाना, अच्छा वेनेजुएला से कभी तेल निकलने नहीं दिया। मराकाइबो करके यहां पर एक लेक है, उसके नीचे तेल है, उसको ये निकलने नहीं देता अमेरिका। यहां पर जो गुयाना है, इस गुयाना के सामने वाला जो एरिया है, यहां पर तेल के जो भंडार हैं, इनको इसकी एक कंपनी ने दो हज़ार पंद्रह में खोजना शुरू किया। दो हज़ार अठारह में लड़ाई हो गई। किन किन के बीच में लड़ाई हो गई? वेनेजुएला और गुयाना के बीच में। क्या लड़ाई हो गई? वेनेजुएला ने कहा कि जिस जगह तुम्हारे यहां पर अमेरिकी कंपनी तेल खोज रही है वो जगह तो मेरी है। बोले कैसे है भाई तेरी? बोले समुद्र के अंदर यहां पर पानी के आगे ये वाला क्षेत्र मेरा है। अब इनका बॉर्डर विवाद कैसे बढ़ा? तो देखो ये वेनेजुएला और ये गुयाना। <clears throat> अच्छा, गुयाना और वेनेजुएला में ये गुयाना जो है वो आपको दो भागों में बटा हुआ दिखाई दे रहा है। इधर वेनेजुएला दिख रहा है, ये गुयाना दो भागों में बटा हुआ दिखाई दे रहा है। इस गुयाना के अंदर ये जो बीचों बीच आपको जगह दिख रही है, इस बीचों बीच से वेनेजुएला कहता है कि ये येलो वाला हिस्सा पूरा मेरा है। क्यों कहता है? असल में कहानी कुछ इस प्रकार से है। यहां पर एक नदी है जिसका नाम है एस्काइबा। ये जो नदी है एस्काइबा, ये गुयाना को बीच में से दो भागों में बांटती है। एस्काइबा, एस्काइबा का जो पश्चिमी हिस्सा है वेनेजुएला उसे अपना बताता है। क्यों बताता है? वेनेजुएला कहता है कि गुयाना के साथ में जो बॉर्डर डिस्प्यूट है ये हम लोगों ने पहले ही रिजॉल्व कर लिया था। बोले कब? बोले वेनेजुएला पर शासन रहा था स्पेन का और गुयाना पर शासन रहा था ब्रिटेन का।
तो हुआ ये कि जब दोनों देश यहां शासन में हुआ करते थे तो इस एक्सकाइबो नामक स्थान पर, यानी कि नदी के किनारे पर पश्चिमी तट वाले हिस्से को वेनेजुएला को देने की बात की गई थी। यहां पर कुछ इस प्रकार से ये जो मैप आप देख रहे हैं, इस पूरे हिस्से को वेनेजुएला क्लेम करता है, कहता है कि ये जो हिस्सा है ये पूरी तरह से मेरा है। इस वाले हिस्से को यानी एस्काइबो रिवर, ये रही एस्काइबो रिवर जो कि यहां से ब्राजील के बॉर्डर तक जा रही है, तो इस जगह को आप देख सकते हैं, ठीक है। तो एस्काइबो रिवर जो है इसका पश्चिमी हिस्सा वेनेजुएला अपना बताता है, इस वजह से इसके सामने वाला ये वाला जो हिस्सा है जहां एक्सॉन मोबिल अपना ऑयल निकाल रही है, ये क्षेत्र चूंकि वेनेजुएला के सो कॉल्ड कब्जे वाले हिस्से के सामने है, तो ये जगह भी वेनेजुएला की हुई। इस कारण से ये मामला गुएना और वेनेजुएला के बीच में विवाद का कारण बना। दो हज़ार पंद्रह में एक्सॉन मोबिल यहां पर तेल खोजने आई थी। कब आई थी एक्सॉन मोबिल? मैंने दिखाया था ना, कहां गई? आ ये रही। ये दो हज़ार तेरह के अंदर यहां पर दो हज़ार पंद्रह में तेल खोजने आई थी। दो हज़ार अठारह में कलेश हो गया। दो हज़ार अठारह में यह मामला पहुंच गया International Court of Justice, that is I C J. I C J क्या है? यू एन की कोर्ट है जहां पर यह मामला पहुंच गया। आई सी जे में जब यह मामला पहुंचता है तो उस मामले में ऑब्वियस सी बात है कि यहां अमेरिका का हित जुड़ा हुआ है। गुएना के केस में अमेरिका चाहेगा कि उसके पक्ष में फैसला हो, वेनेजुएला का यह मानना है कि उसने इसको प्रभावित किया। <clears throat> इस कारण से वेनेजुएला ने कहा कि वो आई सी जे का फैसला आने से पहले ही अपना पक्ष वहां से विड्रॉ कर रहा है। हम आई सी जे में डिस्कशन ही नहीं करना चाहते इस मुद्दे का। क्यों नहीं करना चाहते? क्योंकि आप लोग पहले से बायस्ड हो, इस वजह से हम डिस्कशन नहीं चाहते। इस कारण से वेनेजुएला ने अपनी एप्लीकेशन वापस निकाल ली। अब स्थिति यह हुई कि आई सी जे से इसने अपनी एप्लीकेशन तो वापस निकाल ली, गुएना तब भी अपना, क्योंकि गुएना को तो अपना हिस्सा चाहिए था, गुएना आई सी जे के कोर्ट में अपने फैसले का इंतजार करता रहा। उस फैसले में जो बात निकल कर आई है वही फैसला आज की न्यूज बनी है कि वर्ल्ड कोर्ट यानी आई सी जे ने कहा है कि it can rule on Guyana Venezuela border dispute, यानी कि ये फैसला दे सकती है, भले ही वेनेजुएला उस फैसले को सुने ना सुने, इसके इसने कहा कि ये उस फैसले को सुना सकती है। रूल का मतलब शासन करना नहीं है, यहां पर उस रूल का मतलब है शासन देना है, यानी फैसला देना है। अब बात आती है यू एन की कोर्ट है आई सी जे, क्या वेनेजुएला इस बात को मानेगा? देखिए, इस बात में मानना ना मानना इस बात पर निर्भर करता है कि उसके एवज में दुनिया के जो यू एन एस सी के देश हैं वो क्या निर्णय लेते हैं, क्योंकि असल मायने में आई सी जे के फैसले को लागू कराने की जो क्षमता है वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच देशों में है। वो पांच देश जब एक अधिकार से ये कह दें कि यदि फैसला नहीं माना तो यू एन कार्रवाई करने को तैयार होगा, यू एन अपनी फोर्सेस भेजेगा, लेकिन यू एन फोर्सेस तब तक नहीं भेज सकता जब तक यू एन एस सी एक मत ना हो जाए। तो फोर्सेस भेजने की कार्रवाई यू एन एस सी में तब तक नहीं हो सकती जब तक वेनेजुएला के विपक्ष में रशिया खड़ा ना हो जाए, जबकि वेनेजुएला, चाइना, रशिया सब एक साथ हैं और ये तो चाहते भी हैं कि वेनेजुएला से भी तेल निकल करके आए, अमेरिका को काउंटर मिले। ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह मामला चर्चा में क्यों है, <clears throat> विवाद क्या है, सारी कहानियां मैंने आपको बता दी, सारी स्थिति को मैंने समझाने का पूरी तरह से आप सबके सामने प्रयास कर दिया है। ठीक है, उम्मीद है आप सबको बातें समझ में आ गई होंगी। आई सी जे और आई सी सी दोनों ही नीदरलैंड के the Hague में स्थित हैं और वहीं से सारे के सारे निर्णय लिए जाते हैं। ठीक है, मैपिंग की क्लासेस चल रही हैं, वर्ल्ड मैपिंग के साथ साथ आपको जो मार्च में हमने क्लासेस पढ़ाई थी वो भी मिल जाएंगी। आज मैंने Apni Pathshala के बहुत अच्छे से आपको फीचर्स समझाए हैं, आप जाकर के उसे लिंक को डाउनलोड कीजिए और समझिए और आपके लाभ की जो चीज़ें हैं उन्हें वहां से प्राप्त कर लीजिए। वहां पर पूरी world geography, mapping, Indian polity, Indian history, सारे सब्जेक्ट जो टोटल हैं वो आपको मात्र वन ट्रिपल नाइन के अंदर उपलब्ध हैं। बोर्ड से क्लासेस ली जा रही हैं, प्रॉपर लाइव और डिजिटल क्लासेस हैं, कॉल सेंटर फैसिलिटी के साथ में आपको उपलब्ध कराई जा रही हैं, आप उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी प्रकार के डाउट के लिए आप हमारी टेक्निकल टीम को इन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। और